बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalam alaikum students, my name is Muhammad Yahya Saddam and you are watching Engineer Muhammad Yahya YouTube channel. जो लेक्चर आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं that is paper solving techniques. आज के इस लेक्चर में हम Short Story के पेपर को डिस्कस करेंगे। हम ये देखेंगे कि Short Story में जो क्वेश्चंस आते हैं वो किस किस्म के आते हैं, उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने का मेथड क्या होता है, किन चीज़ों को अगर हम अपने माइंड में रख के उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करें तो हमें मैक्सिमम मार्क्स मिल सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर।
Short Story का जो पेपर होता है वो बेसिकली बहुत ज़्यादा डिफरेंट होता है पोइट्री और ड्रामा के पेपर से, लेकिन इस पेपर का जो पैटर्न होता है वो बहुत ज़्यादा सिमिलर होता है नॉवल के पेपर से। जिस तरह आपने नॉवल के पेपर में फोर क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना होता है और हर क्वेश्चन 25 मार्क्स का होता है, इसी तरह Short Story के पेपर में भी आपने फोर क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना होता है और हर क्वेश्चन 25 मार्क्स का होता है। लेकिन इन दोनों सब्जेक्ट्स का जो पेपर पैटर्न है वो सिमिलर होने के बावजूद भी इन दोनों पेपर्स के जो क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का तरीका होता है उनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है, क्योंकि बेसिकली नॉवल और Short Story इनमें ही बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। अब नॉवल में क्या होता है, नॉवल में आपके पास एक बहुत बड़ा प्लॉट होता है, बहुत से करेक्टर्स होते हैं, बहुत से इवेंट्स होते हैं और अबंडेंट इंफॉर्मेशन होती है। लेकिन अगर हम Short Story की बात करें तो Short Story में आपके पास जो इवेंट होता है वो सिंगल होता है, जो प्लॉट होता है वो सिंपल होता है, जो करेक्टर्स होते हैं वो लिमिटेड होते हैं और Short Story की जो लेंथ होती है वो नॉवल की निस्बत बहुत ज़्यादा छोटी होती है। इसीलिए इन दोनों सब्जेक्ट्स नॉवल और Short Story इनका पेपर पैटर्न एक जैसा होने के बावजूद भी इनको अटेम्प्ट करने का जो मेथड होता है वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट होता है, क्योंकि नॉवल में हमारे पास बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन होती है, लेकिन Short Story में इंफॉर्मेशन थोड़ी होने की वजह से स्टूडेंट्स के लिए ये एक बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट टास्क हो जाता है कि वो Short Story के क्वेश्चन को नॉवल के क्वेश्चन के बराबर कर सकें। इसीलिए आज के इस वीडियो में हम इस चीज़ को डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से आप Short Story का जो क्वेश्चन होता है उसे लेंथ में, क्वालिटी में और अपीयरेंस में नॉवल के क्वेश्चन के इक्वल कर सकते हैं और मैक्सिमम मार्क्स हासिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपका ये काम होना चाहिए कि जो भी आप Short Story पढ़ रहे हैं आप उस राइटर की बायोग्राफी को डिटेल में पढ़ें, यानी आप ये डिटेल में जानें कि जो राइटर है वो कौन है, जिस ज़माने से या जिस दौर से वो ताल्लुक़ रखता उस ज़माने की क्या क्या खसूसियात थी। फॉर एग्जांपल, अगर कोई राइटर है जिसने वर्ल्ड वार टू देखी है तो वो लाजमी अपनी राइटिंग में वार की करेक्टरिस्टिक्स को लिखेगा, क्योंकि जो भी आप एक्सपीरियंस करते हैं आप अपनी राइटिंग में अपनी बातों में उस चीज़ को लाजमी बयान करते हैं। और यही केस राइटर के साथ होता है, यानी जिस दौर से राइटर ताल्लुक़ रखता है अगर उस दौर में काफ़ी ज़्यादा टेंशन है तो वो अपनी राइटिंग में बहुत ज़्यादा टेंस्ड एलिमेंट का यूज़ करेगा। अगर उस दौर में एग्जिस्टेंशियलिज्म का कॉन्सेप्ट चल रहा है, एग्जिस्टेंशियलिज्म कहते हैं ऐसे कॉन्सेप्ट को जिसके मुताबिक जो इंसान है वो इस दुनिया में अकेला है और गॉड का कोई वजूद ही नहीं है।
अस्तगफिरुल्लाह। तो अगर कोई राइटर एग्जिस्टेंशियलिज्म के दौर से ताल्लुक़ रखता है तो वो अपनी राइटिंग में इन एलिमेंट्स को लाजमी यूज़ करेगा। तो सबसे पहला काम क्या है आपका कि आपने राइटर की बायोग्राफी और उसकी एज को लाजमी डिस्कस करना है और उसको लाजमी स्टडी करना है। उसके बाद जैसे जैसे आप Short Story को डिस्कस करेंगे अपने क्वेश्चन में, आप साथ साथ राइटर को भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि मोस्टली होता क्या है कि राइटर ने अपनी राइटिंग में ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट्स का यूज़ किया होता है। और जब आपने राइटर की हिस्ट्री को पढ़ा होगा और आप Short Story को पढ़ेंगे तो आपको ये फील होगा कि स्टोरी में बहुत सी ऐसी बातें हैं जो राइटर ने अपनी लाइफ से रिलेटेड ही लिखी हैं। तो इस लिहाज से आपका मेन काम क्या होना चाहिए, जैसे जैसे आप स्टोरी को डिस्कस करें वैसे वैसे आप राइटर को भी डिस्कस करें कि ये चीज़ जो है स्टोरी में इस तरीके से बयान की गई है और राइटर की जो अपनी खुद की ज़िंदगी है, ये सारी की सारी चीज़ें, ये सारी बातें राइटर ने खुद एक्सपीरियंस भी की हुई हैं। अब जब आप स्टोरी को डिस्कस करने के साथ साथ राइटर की लाइफ को भी डिस्कस करेंगे तो आपका जो क्वेश्चन है वो लेंथी भी होगा, इंटरेस्टिंग भी होगा और अट्रैक्टिव भी होगा। साथ ही साथ आपने हर स्टोरी की कुछ कोटेशंस हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, उनको ऐड करना है अपने क्वेश्चन में, ताकि आपका जो क्वेश्चन है वो अफेक्टिव हो और प्रेजेंटेबल हो। कम से कम आप अपने क्वेश्चन में फोर टू फाइव कोटेशंस लाजमी ऐड करें। इससे क्या होगा कि जब आपका पेपर एग्जामिनर चेक करेगा तो उसे इस चीज़ का एहसास हो जाएगा कि जो स्टूडेंट है उसने सिर्फ स्टोरी को ही नहीं पढ़ा बल्कि उसने राइटर को भी पढ़ा है और जो स्टोरी की इंपॉर्टेंट लाइंस थी उसने अपने क्वेश्चन में उन्हें कोट भी किया है। तो जब इस तरह से आप अपने पेपर को अटेम्प्ट करेंगे तो इंशाल्लाह आपके जो मार्क्स हैं वो मैक्सिमम होंगे। तो अब हमारे पास कुछ की पॉइंट्स आते हैं जिनको आपने फॉलो करना है ताकि आप Short Story के जो क्वेश्चंस होते हैं उनमें मैक्सिमम मार्क्स को गेन कर सकें। तो सबसे पहला पॉइंट है हमारे पास कि आपने राइटर को पढ़ना है, राइटर की बायोग्राफी, उसकी हिस्ट्री, उसके जो लाइफ इवेंट्स होते हैं, वो किस एज से बिलोंग करता है, जिस टाइम से, जिस एज से वो बिलोंग करता है, उस टाइम में कौन-कौन से कॉन्सेप्ट्स थे जो कि बहुत ज़्यादा फैले हुए थे। आपने इन सब चीज़ों को सबसे पहले रेडी करना है। उसके बाद आपने स्टोरी को याद करना है। जैसे जैसे आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे, स्टोरी को डिस्कस करेंगे, वैसे वैसे आप राइटर को भी डिस्कस करेंगे। और जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जिसकी वजह से आपको बेसिकली मार्क्स मिलेंगे वो है आपके क्वेश्चन का फर्स्ट पेज। जब भी आप किसी भी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें, बेशक वो Short Story का हो, नॉवल का हो, ड्रामा का हो, पोइट्री का हो, किसी भी सब्जेक्ट का हो, तो जो आपका फर्स्ट पेज होगा आंसर का वो सिर्फ और सिर्फ फोकस करे जो भी आपको क्वेश्चन की स्टेटमेंट दी गई है उस पे। यानी अगर आपसे ये कहा गया है कि स्ट्रॉन्ग हॉर्स टी, किस तरह से एफ्रो अमेरिकन कल्चर को वाज़ेह करती है। तो जो आपका पहला पेज होना चाहिए क्वेश्चन का, वो सिर्फ और सिर्फ इसी स्टेटमेंट के राउंड अबाउट हो, यानी वो सिर्फ इसी स्टेटमेंट को डिस्कस कर रहा हो, और इसे कहते हैं आप क्वेश्चन का इंट्रोडक्शन। जब आपका फर्स्ट पेज उस स्टेटमेंट के मुताबिक होगा जो पेपर में आपसे पूछी गई है, तो एग्जामिनर ऑटोमेटिकली आपको जो मार्क्स हैं वो ज़्यादा ही देगा। तो आपने क्वेश्चन का जो पहला पेज होगा वो स्टेटमेंट के मुताबिक रखना है, और उसके बाद आप जैसे जैसे स्टोरी को डिस्कस करेंगे वैसे वैसे आप राइटर को भी डिस्कस करेंगे, ताकि आपका जो क्वेश्चन का आंसर है वो चार्मिंग हो और प्रेजेंटेबल हो। और एट the end आपने क्वेश्चन का जो लास्ट पेज होगा उस पे उस क्वेश्चन की स्टेटमेंट का कंक्लूजन भी लिखना है। कंक्लूजन में आपने इस चीज़ को वाज़ेह करना है कि जो स्टेटमेंट आपको दी गई है, क्या आप उससे एग्री करते हैं, क्या आप उसे रिजेक्ट करते हैं। अगर आप उस स्टेटमेंट से एग्री करते हैं तो स्टोरी के वो कौन-कौन से इवेंट्स हैं जो क्वेश्चन की स्टेटमेंट को प्रूव करते हैं, और अगर आप उस स्टेटमेंट को रिजेक्ट करते हैं तो स्टोरी के वो कौन-कौन से इवेंट्स हैं जो उस स्टेटमेंट को रिजेक्ट करते हैं। यानी आपने कंक्लूजन में फोर टू सिक्स लाइंस लिखनी है जिसमें आपने अपने आंसर का पूरे का पूरा जो खुलासा होगा उसको मेंशन कर देना। अब जब आप अपने क्वेश्चन को इस तरीके से अटेम्प्ट करेंगे कि एक प्रॉपर इंट्रोडक्शन, स्टोरी, राइटर की डिस्कशन, उसके साथ कोटेशन और at the end proper conclusion, तो इंशाल्लाह आपके पास जो मार्क्स होंगे वो मैक्सिमम होंगे और आपका जो आंसर होगा वो अफेक्टिव, चार्मिंग और प्रेजेंटेबल होगा और एग्जामिनर आपको मैक्सिमम मार्क्स ज़रूर देगा। तो ये थी कुछ टिप्स Short Story के क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने से रिलेटेड। उम्मीद है कि आज का ये लेक्चर भी आपको समझ आया होगा और आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। In case of any confusion आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।
Thanks for watching this video. If you like the video, hit the like button, subscribe to my channel and press the bell icon. Thank you so much.